वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा का स्नातक पार्ट थ्री का जो एग्ज़ाम है शुरू होने वाला है। आपका एग्ज़ाम 28 जनवरी से शुरू होगा। जनवरी का लास्ट वीक और फरवरी का लास्ट वीक में ये स्नातक पार्ट थ्री का एग्ज़ाम होगा। आप लोग का एडमिट कार्ड 23 जनवरी को जारी होगा। विश्वविद्यालय जारी एडमिट कार्ड ऑनलाइन करेगा। इसके बाद हम आप लोग को कुछ दिन पहले बताए थे कि कुछ हम लोग पढ़ लेते हैं। इसके रिगार्डिंग हम GES पेपर जो होता है सभी का कंपलसरी है आपको देना, GES पेपर सभी को देना है। जो GES पेपर को हम सिलेबस और प्रीवियस ईयर यानी कि दो वीडियो हम अपलोड किए हैं, आप लोग देखे होंगे। और इसके बाद जो पेपर फाइव है, पेपर सिक्स है, पेपर सेवन है और पेपर एट है, तो ये जो चारों विषय है, ये चारों विषयों में पेपर जो एट है उस पेपर एट को हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। जिनका भी पार्ट थ्री एग्ज़ाम है वो लोग सभी लोग बारीकी से समझिएगा। और पेपर आठ का जो है उसका उत्तर क्वेश्चन जैसे भी है आपको इस वीडियो को देखने के बाद पता लग जाएगा। देखिए, विश्वविद्यालय आरा स्नातक पार्ट थ्री, ये जो पीडीएफ है ये पीडीएफ पिछले ईयर का है। सबसे पहले इस पीडीएफ को हम समझते हैं। जिनका भी एग्ज़ाम जूलॉजी है, यहाँ पे देखिए जूलॉजी है, बॉटनी है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, साइकोलॉजी है, ज्योग्राफी है, अन्य और भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। यदि आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं है तो ये ध्यान में रखिए। सभी विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि पेपर आठ, यहाँ पे गौर कीजिएगा, पेपर आठ का प्रायोगिक परीक्षा के बारे में, अब तो ये डेट नहीं मायने रखता है यहाँ पे, यानी कि पेपर आठ पर हम बारे में यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। तो पेपर आठ जो पेपर होता है, देखिए यहाँ पर भी पेपर आठ मेंशन किया जा रहा है, यहाँ पर नीचे आएंगे ऊपर भी मेंशन किया गया था पेपर आठ, और इसके बाद यहाँ पर भी आप देखेंगे कि पार्ट थ्री का ये प्रैक्टिकल एग्जाम नोटिस है। देखिए अब इसमें क्या होता है पेपर आठ में, यहाँ पर भी देखिए लिखा है पेपर आठ, यहाँ पे लिखा है। अब लोग बहुत सारे छात्र कन्फ्यूजन हो जाएंगे कि पेपर आठ का ये मामला क्या है। तो पेपर आठ का यही मामला है कि आपको उस दिन एग्ज़ाम देने नहीं जाना है। अब बहुत सारे छात्र कन्फ्यूजन में हो गए हैं होंगे कि रूटीन में पेपर आठ लिखा है, एग्ज़ाम देने नहीं जाना है। तो आपका सेंटर जहाँ पर भी है उस दिन आपको एग्ज़ाम देने नहीं जाना है। कौन कौन छात्र नहीं जाएंगे ये सुन लीजिए, नहीं तो बोलेंगे कि सर हमारा एग्ज़ाम छुड़वा दिए। देखिए यहाँ पे ऊपर लिखा गया है जूलॉजी यदि आपका ऑनर्स है तो आपको पेपर आठ सेंटर पर एग्ज़ाम देने नहीं जाना है। बोटनी है तो आपको एग्ज़ाम देने उस दिन नहीं जाना है। फिजिक्स है तो आपको एग्ज़ाम देने उस दिन नहीं जाना है। केमिस्ट्री है आपको एग्ज़ाम देने पेपर आठ के दिन नहीं जाना है। साइकोलॉजी है उस दिन पेपर देने नहीं जाना है। ज्योग्राफी है उस दिन आपको पेपर देने नहीं जाना है। अन्य और भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक डाल देंगे, कौन सा सब्जेक्ट प्रैक्टिकल है, कौन सा सब्जेक्ट प्रैक्टिकल नहीं है, उस वीडियो को जाकर ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको कन्फ्यूजन ना होना। देखिए, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो पेपर आठ के दिन नहीं जाना है। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट यदि आपका नहीं है तो उस दिन आपको एग्ज़ाम देने जाना है। जैसे हिंदी हुआ, हिस्ट्री हुआ, अन्य जो भी सब्जेक्ट है, यदि आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं है तो उस दिन आपको एग्ज़ाम देने जाना है। अन्य नोटिस की तरफ और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि पेपर आठ का एक आपको नोटिस जारी करेगा कॉलेज वाइज। जैसे ये एम बी कॉलेज है तो नोटिस जारी किया है, नोटिस जारी किया है कि उन्नीस बीस यहाँ पे जो पुराना डेट है उस डेट को आकर आपको एग्जाम देना है। रोल नंबर वाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं। पेपर आठ का जो पेपर होता है ये अपने कॉलेज में ही एग्जाम होता है और कॉलेज में उस दिन एग्जाम नहीं होता है। कॉलेज क्या करता है कि एक डेट जारी करता है, उस डेट में आपको एग्जाम देना होता है जाकर कॉलेज में अपना। उस दिन आपको प्रैक्टिकल का बुक लगेगा, बुक आपको बना लेना है। साइकोलॉजी है तो आपको दो कॉपी बनाना है। अन्य जो भी सब्जेक्ट है आपको अपने डिपार्टमेंट पे जाकर पता कर लीजिएगा। प्रैक्टिकल कॉपी बनाना है, कितना कॉपी बनाना है। फिजिक्स लगभग सौ नंबर का ये एग्ज़ाम होता है तो दो कॉपी तो समथिंग बनता ही बनता है। तो आपको क्या करना है कि उस दिन प्रैक्टिकल कॉपी, जिस दिन आठवां पेपर रहेगा उस दिन प्रैक्टिकल कॉपी लेकर उसका उत्तर आपको ले लेना है, प्रैक्टिकल कॉपी बनाना है और कॉलेज डेट जारी करेगा तो आपको क्या करना है कि एग्ज़ाम उस डेट को जाना है। उसका डेट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े हैं तो अच्छा है, नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए ताकि जो नोटिस कॉलेज का होगा उस दिन डाल दिया जाएगा। अब नीचे हम बढ़ते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि बीए पार्ट थ्री का जो एग्ज़ाम होता है उसमें आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना होता है, पहचान पत्र भी लेकर जाना होता है। साथ ही देख सकते हैं कि सभी कॉलेज का जो आठवां पेपर होता है, यहाँ पे देख सकते हैं कि आठवां पेपर जूलॉजी प्रैक्टिकल का ये नोटिस है। अलग-अलग डिपार्टमेंट के द्वारा अलग-अलग नोटिस निकाला जाता है, जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रैक्टिकल परीक्षा के ग्रुप परिवर्तन होने पर सौ रुपया का रसीद भी कटवाना पड़ता है, यानी सौ रुपया डेढ़ सौ रुपया। अब जो कॉलेज है कॉलेज पर ये डिपेंड करता है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ये जो नोटिस है प्रैक्टिकल का ज्योग्राफी पेपर है और ये Vksu का जो पार्ट थ्री का ज्योग्राफी है पेपर आठ यहाँ पे देख सकते हैं सामल खैरा का ये नोटिस था पिछले ईयर है। ये नोटिस आपका नहीं है, ये हम डेट वाइज हम आपको बता रहे हैं कि इस डेट को आपका जो एग्ज़ाम होता है पार्ट थ्री का आठवां पेपर, उस दिन आपको कॉलेज सेंटर पर नहीं जाना है, आपको अपने कॉलेज जाना है। वहाँ पर यहाँ पे भी देख सकते हैं कि पार्ट थ्री का ये आठवां पेपर है और इसमें भी क्या होता है कि अपने कॉलेज पर ही आपको एग्ज़ाम देने जाना है। यहाँ पर भी देख सकते हैं कि पार्ट थ्री का जो आठवां पेपर होता है आपको कॉलेज में एग्ज़ाम देने जाता है। तो ये पार्ट थ्री का जो एग्ज़ाम है पेपर आठ जो है आपको उस दिन सेंटर पर नहीं जाना है एग्ज़ाम देने। उस दिन पेपर आठ जिस दिन आपका होगा आपको उस दिन सेंटर पर नहीं जाना है, उस दिन अपने कॉलेज में जाना है, लेकिन उस दिन नहीं जाना है, कॉलेज डेट जारी करेगा तब जाना है। आई होप कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आ गया होगा। यदि कोई भी डाउट है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दीजिएगा, ताकि आगे जो जानकारी है आगे जब आपको हम बताएंगे उसमें आपको हम बता देंगे। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।